अबे यार गॉडजिला कहाँ जा रहा है, अभी तो हम लोग दोस्त बने। अरे जाओ, मुझे लाइट अपनी चेंज करवानी है। ओके गाइस, तो यहाँ से कहानी शुरू होती है। यानी कि दोस्तों हम लोग ने देखा है गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग, जहाँ पे गॉडजिला और कॉन्ग की एक बड़ी बैटल होती है। जहाँ पे एक टाइम पे हम लोग को ऐसा लगा कि गॉडजिला कॉन्ग पे भारी पड़ा है, वही कॉन्ग ने भी बीच में आके मैका गॉडजिला को हरा के गॉडजिला की जान बचाई थी। लेकिन अब इस मूवी का जो टाइटल है वो गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग नहीं बल्कि है godzilla x kong, यानी दोनों एक साथ होंगे और एक नई स्पीशीज़ का सामना करेंगे जो आधा तो किंग कॉन्ग जैसा लगता है, आधा ऑरेंज उटांग जैसा लगता है, लेकिन इसका नाम है scar king. इसकी बहुत सारी खुफिया बातें हैं जो आज हम लोग इस वीडियो में समझेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि आप किसके ज़्यादा फ़ैन हैं, गॉडजिला के कि कॉन्ग के। और यहाँ पे बहुत सारी डिबेट चल रही है यूट्यूब पे कि पिंक एनर्जी कैसी है, क्या है, तो इसका भी हम लोग के ग्रास पता चल गया है, वो भी आपके सामने आएगा। लेकिन उससे पहले समझते हैं scar king की origin story क्या है। अब जैसे कि यहाँ पे मूवीज़ में अपने हिसाब से सब कुछ दिखाया जा सकता है, लेकिन scar king कोई ऐसा टाइटन नहीं है जो कि हम लोग को पहली बार मूवी में देखने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ इसके पास सीन भी देखने को मिलेंगे जो कि बताएंगे कि आखिरकार जो scar king है वो हॉलो अर्थ में पहुँचा कैसे। हालांकि हॉलो अर्थ हम लोग ने प्रीवियस मूवी में भी देखा है, जो कि एक तरीके से कॉन्ग के लिए बिल्कुल परफेक्ट एनवायरनमेंट है। लेकिन जब कॉन्ग वहाँ पे गया हमने ऐसी कोई भी स्पीशीज़ के बारे में नहीं देखा था।
तब
हालांकि बाकी बड़ी स्पीशीज़ वहाँ पे मौजूद थी जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक थी, कॉन्ग के लिए भी नहीं थी, लेकिन कॉन्ग ने कभी उसे नहीं देखा। अब यहाँ पे बात करें इस मूवी, scar king जो है वो पहले हॉलो अर्थ में नहीं रहता था, यानी कि पहले वो सरफेस पे रहता था, लेकिन यहाँ पे गॉडजिला की मदद से वो हॉलो अर्थ में चला गया था।
तो
अब यहाँ पे हॉलो अर्थ में गॉडजिला ने उसे कैद तो कर दिया था, लेकिन जो बैटल हुई थी प्रीवियस फिल्म में जहाँ पे गॉडजिला की एटॉमिक ब्रेथ आई थी, उससे scar king वापस जाग गया और उसे सब कुछ याद आ गया। हालांकि जो scar king है वो हॉलो अर्थ के एनवायरनमेंट में पैदा हुआ है, तो हो सकता है उसकी बॉडी अपनी जो करंट सरफेस वाली अर्थ है उससे काफ़ी ज़्यादा अलग है। यहाँ पे जो सरफेस पे जो स्पीशीज़ रहते हैं वो अलग तरीके से इवॉल्व करते हैं और हॉलो अर्थ की जो स्पीशीज़ है वो अलग तरीके से इवॉल्व होते हैं। हालांकि वो सरफेस पे भी आके ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन हॉलो अर्थ में उनकी ताकत जो होती है वो ज़्यादा होती है। लेकिन scar king जो है वो इस तरीके से इवॉल्व हुआ है कि वो अगर वो सरफेस पे आ गया तो उसकी ताकत और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों पहले से वो सरफेस पे था, ना कि उसका जन्म हॉलो अर्थ पे हुआ था, इसीलिए वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। अब यहाँ पे scar king की जब हम लोग ने इमेज देखी तो यहाँ पे उसके जो पीठ पे एक अजीब सा हंटर जैसा रीढ़ की हड्डी थी। अब ये जो रीढ़ की हड्डी है, कहा जाता है ये एक और गॉडजिला की थी जो अपने करंट गॉडजिला के साथ मिलके इस scar king से बैटल किया था, लेकिन बैटल में उसने अपनी जान गंवा दी थी।
लेकिन ये जो
जो scar king है ये गॉडजिला को याद दिलाने के लिए कि कैसे उसने उसके दोस्त का ये हाल किया था, वो हमेशा पहनता है एक विक्ट्री सिंबल के रूप में। हालांकि ये बात तो अभी सबको पता चल गई होगी कि यहाँ पे जो scar king है इसके पास एक और स्पेशल ताकत है, ये फाउंडिंग टाइटन को जगा सकता है। इसके बारे में अभी हम लोग को कोई बात नहीं करनी, हम लोग बात करते हैं scar king के नेचर के बारे में, उसकी फिजिक के बारे में और क्या कर सकता है वो। अब सबसे पहले दोस्तों जो scar king है वो यहाँ पे पूरी तरह गोरिल्ला जैसा तो लगता नहीं, रेड एप जैसा लगता है। और जो उसकी जो बॉडी है वो ऑरेंज उटांग से ज़्यादा रिजेंबल करती है, यानी कि उसके लिम्स की बात करें तो काफ़ी लंबे हैं। हालांकि वो कॉन्ग जितना मस्कुलर नहीं है, लेकिन हाँ उसका साइज़ कॉन्ग से ज़्यादा बड़ा होगा। हालांकि ट्रेलर में अभी तक हम लोग ने गॉडजिला और कॉन्ग को ही एक साथ देखा है और ये लोग scar king के सामने कितना हाइट के लगते हैं ये रिवील नहीं हुआ है।
अब डेफिनेटली
डेफिनेटली यहाँ पे कुछ ऐसी पॉसिबिलिटी बनती है कि जो कॉन्ग का साइज़ है वो प्रीवियस फिल्म के अकॉर्डिंग उससे ज़्यादा बढ़ गया होगा। यही सेम केस अप्लाई होता है गॉडजिला के ऊपर। लेकिन बात करें scar king की तो वो इन सबसे दुगनी तिगनी साइज़ का होगा, ये बात तो कंफर्म है। लेकिन हाँ, scar king का जो दिमाग है वो कॉन्ग से ज़्यादा चलता है। अगर ये वाकई ऑरेंज उटांग जैसी स्पीशीज़ है तो ऑरेंज उटांग गोरिल्ला से ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, उनकी कॉग्निटिव एबिलिटी ज़्यादा क्लियर होती है और यहाँ पे या तो वो हमेशा अकेले रहते हैं या ग्रुप्स के साथ रहते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों scar king की बात करें तो ये हो सकता है फ़ैन थ्योरी हो, लेकिन काफ़ी ज़्यादा दर्दनाक फ़ैन थ्योरी है कि वो यहाँ पे बाकी एप्स को भी खा जाता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम लोग ने ट्रेलर में एक शॉट देखा था जब यहाँ पे कॉन्ग जैसी कुछ एप्स थे जो कि काफ़ी डरे हुए थे जब उनके सामने scar king आया था, और scar king अपनी भूख मिटाने के लिए
उन सबको भी आराम से खा जाता होगा।
scar king का दोस्तों यहाँ पे ये मानना है वो जितने भी बड़े टाइटन्स को कंज्यूम करेगा उन टाइटन्स की जो भी ताकत है वो उसके अंदर आ जाएगी। अब यहाँ पे अगर scar king रिवेंज के चक्कर में आया होगा तो यहाँ पे वो गॉडजिला और कॉन्ग दोनों को मार के खाने की भी कोशिश कर सकता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होगा।
लेकिन अपने इस मोटिव को पूरा करने के लिए वो चालबाजी भी कर सकता है। कहा जाता है कि इस मूवी में उसे काफ़ी ज़्यादा क्लेवर दिखाया जाएगा। अब जैसे कि यहाँ पर हम लोग बात करें चाहे गॉडजिला की चाहे कॉन्ग की, वो लोग बनावटी दिखावा नहीं करते हैं कि वो किसी तरह दिखा दे कि वो दोस्त है, बाद में जाके पीछे से छोरा घोंप दे।
ऐसा क्वालिटीज़ उनके अंदर नहीं है। लेकिन वही दोस्तों बात करें scar king की तो वो अपना उल्लू सीधा करने के लिए कुछ भी कर सकता है। यहाँ पे एक टाइम के लिए वो कॉन्ग को ये दिखाएगा कि वो उसकी फैमिली है और यहाँ पे हो सकता है वो कॉन्ग को अपना दोस्त बना ले, लेकिन बाद में जाके ऐन मौके पे कॉन्ग को धोखा दे।
जो
कि दोस्तों यहाँ पे ये समझाता है कि scar king का जो दिमाग है वो कितना ज़्यादा इवॉल्व हो गया है।
लेकिन
समझ में नहीं आ रहा कि scar king कॉन्ग की हेल्प क्यों चाहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे हो सकता है कि कॉन्ग की ही मदद से scar king हॉलो अर्थ से बाहर आए। अब जैसे कि scar king के लिए हॉलो अर्थ से बाहर आने का कोई ऐसा रास्ता नहीं होगा, मे बी उसकी जो नींद है वो गॉडजिला की वजह से खुल गई है, लेकिन अभी भी वो किसी भी तरह हॉलो अर्थ में फंसा होगा, जिसकी वजह से दोस्तों उसको कॉन्ग की हेल्प चाहिए होगी।
और यहाँ पे कॉन्ग को तो आप लोग जानते हैं, वो साइन लैंग्वेज के थ्रू इंसानों से कम्युनिकेट कर सकता है। तो क्या पता वो कॉन्ग को ये यकीन दिला दे कि वो बाहर की दुनिया देखना चाहता है और बाहर ही रहना चाहता है या फिर बाहर की दुनिया एक बार विजिट ही करना चाहता है, तो कॉन्ग उसकी बातों में आके उसे हॉलो अर्थ से निकालने की कोशिश करे। और यहाँ पे जब वो एक बार आ जाएगा, जो कि ट्रेलर में साफ पता चल रहा है कि वो आ चुका है, तब यहाँ पे दोस्तों सबसे बड़ा बैटल होगा। यानी कि वो कॉन्ग को बाहर आता ही उसे धोखा देगा, उसका हाथ तोड़ देगा, जो भी करेगा, जिसकी वजह से कॉन्ग के हाथ में कुछ तो लगा हुआ है जो बोलते हैं इन्फिनिटी गॉन्टलेट जैसा है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर होगा, जिसके बाद कॉन्ग और गॉडजिला को यूनाइट होना पड़ेगा।
और यहाँ पे गॉडजिला कॉन्ग से कहेगा कि भाई तुम्हारा रायता मैं क्यों साफ़ करूँ, लेकिन बाद में पता चलेगा गॉडजिला के पीछे आया है। यानी दोस्तों ये जो मूवी है ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और यहाँ पे scar king की ताकत बहुत ज़्यादा है। अब यहाँ पे ये देखना है कि scar king की हिडन ताकत क्या है, क्या वो आँखों से लोगों को हिप्नोटाइज भी कर सकता है? क्योंकि दोस्तों एक शॉट में हम लोग को पूरा यकीन था कि उसकी आंखें चमक रही थी, अब ये आंखों से लेज़र बीम तो मारेगा नहीं।
लेकिन हाँ, इसके पास कुछ तो हिप्नोसिस की पावर्स होगी जिससे वो कॉन्ग को कंट्रोल करके गॉडजिला से भिड़वा सकता है। और ये अगर ऐसी पावर्स है तो कुछ बाकी मिनी कॉन्ग्स को भी ला सकता है। हालांकि जो हमने छुटकू कॉन्ग देखा था वो यहाँ पे हो सकता है इसी का बेटा हो या फिर वो भी कुछ चालबाजी कर रहा होगा। यानी कि वो बस छोटा तो है लेकिन पूरी तरह मैच्योर हो चुका है। लेकिन अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि ये मूवी और क्या कमाल दिखाने वाली है। हालांकि मॉन्स्टर वर्स में ऐसे कई चीज़ें हैं जो कि अभी तक रिवील नहीं हुई है और ये भी आगे जाके मार्वल डीसी को बहुत अच्छे तरीके से टक्कर देने वाला है। तो यहाँ पे हम लोग बाद में इसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे और एक फ़ैन थ्योरी की मदद से इसकी स्टोरी भी समझने की कोशिश।